हेलो इन्वेस्टर्स, आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं rattanindia power limited के बारे में और साथ ही मैं आपके साथ शेयर करूंगा रतन इंडिया पावर की दो बड़ी अपडेट्स जिससे आने वाले समय में रतन इंडिया पावर लिमिटेड के शॉर्ट टर्म टारगेट्स और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होने वाले। रतन इंडिया पावर लिमिटेड की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो ये स्टॉक आज हमें नाइन रुपीज़ पॉइंट फिफ्टी पैसे के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। और आज नोटिस करोगे आज स्टॉक मार्केट हमें क्रैश होते हुए नजर आया, जहाँ पे अराउंड 90% स्टॉक्स आज हमें रेड में क्लोज होते हुए नजर आए। और वही नज़र डालोगे आप रतन इंडिया पावर पे तो आज तो हमें स्टॉक में एक अच्छा खासा वॉल्यूम देखने को मिला, साथ ही 4% की एक तेज़ी भी हमें देखने को मिली, जिसके पीछे जो एक मेन की फैक्टर है क्योंकि जो मार्केट एक्सपर्ट्स है वो रतन इंडिया पावर लिमिटेड पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं, जिससे आने वाले समय में इस स्टॉक हमें एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देते हुए भी नजर आ सकता है। रतन इंडिया पावर लिमिटेड की आज की बड़ी अपडेट की बात करें तो मॉर्निंग में संजीव बेसिन सर ने अपने एक इंटरव्यू में अपने टॉप एट स्टॉक को शेयर किया है। साथ ही उन्होंने रतन इंडिया पावर लिमिटेड पे एक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव स्टेटमेंट दिया है, जहाँ पे आप नज़र डालोगे इस इंटरव्यू पे तो I F L security says among power stocks rattan India power is my top pick of the year. साथ ही उन्होंने डी सी बी बैंक और धनलक्ष्मी बैंक को भी अपना फेवरेट माना। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आप नजर आ रहे हैं, जहाँ पे आप नजर डालोगे कि उनका जो टॉप, अ, पावर सेक्टर का स्टॉक है वो है रतन इंडिया पावर, जो कि 2024 में आपको ईजिली डबल और ट्रिपल भी होते हुए नजर आने वाला है। साथ ही संजीव बेसिन सर ने रतन इंडिया पावर पे एक काफ़ी बड़ा एक पॉजिटिव स्टेटमेंट दिया, जहाँ पे उनका ये मानना है, जहाँ पे रिसेंटली उन्होंने जेपी पावर को भी आपको सजेस्ट किया था जो कि करीब करीब सेवन रुपीज़ के आसपास था। और साथ ही आप नज़र डालो रिलायंस पावर पे, जो कि हमें यहाँ से ईजिली टेन एक्स हो गया है, आज थर्टी थर्टी टू रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है। लेकिन आप अभी भी नज़र डालोगे जैसे कि रते संजीव बेसिन सर ने आज इसको अपना टॉप पिक में शामिल किया है, जो कि अभी भी आप नज़र डालोगे रतन इंडिया पावर अभी भी हमें नाइन रुपीज़ के आसपास एक काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू और डिस्काउंटेड प्राइस पे हमें मिलते हुए नजर आ रहा है। जहाँ पे उन्होंने स्टेटमेंट में कहा कि रतन इंडिया पावर के पास करीब करीब 2700 थर्मल पावर मेगावाट्स के दो काफ़ी बड़े थर्मल प्लांट्स भी जो कि हमें अमरावती और नासिक में देखने को मिलते हैं, जो कि स्टॉक का मुझे सबसे अच्छा पॉजिटिव पॉइंट लग रहा है। और जैसे कि रिसेंटली आपको मेरे पिछले वीडियोस में मैंने आपको वो इंटरव्यू भी, अ, शेयर किया था जहाँ पे रतन इंडिया पावर ने वहाँ पंजाब गवर्नमेंट के साथ जो एक टाइप किया था, जहाँ पे पंजाब से वो अपना पावर सप्लाई करके महाराष्ट्र में लाए और उसे, अ, महाराष्ट्र गवर्नमेंट को सेल करके आने वाले समय में एक अच्छा खासा नेट रेवेन्यू करते हुए नजर आना है। तो ये कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स है जिस जहाँ से हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में स्टॉक में हमें काफ़ी बड़े टारगेट्स बहुत जल्द देखने को मिलते हुए नजर आने। जहाँ साथ ही संजीव बेसिन ने जो शॉर्ट टर्म टारगेट्स दिए रतन इंडिया पावर में, जहाँ पे उन्होंने कहा कि शॉर्ट टर्म में इजीली ये स्टॉक आपको ट्वेंटी रुपीज़ के टारगेट्स बहुत जल्द दिखाते हुए नजर आने वाले, जो कि स्टॉक का मुझे एक सबसे अच्छा पॉजिटिव काफ़ी लंबे समय से लगा। और जैसे कि आपको मैंने पुराने वीडियोस में भी बताया था कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में इजीली स्टॉक आपको ट्वेंटी और थर्टी के टारगेट्स बहुत जल्द दिखाते हुए नजर आने वाला है।
और अब बात करते हैं रतन इंडिया पावर लिमिटेड की दूसरी बड़ी अपडेट की तरफ, जहाँ पे रिसेंटली रतन इंडिया पावर ने अपनी थ्री सब्सिडरीज कंपनीज को क्लोज कर दिया है, जो कि एक देखा है तो नेगेटिव न्यूज़ है। लेकिन जहाँ तक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, जहाँ पे कंपनी ने जो एक स्टेटमेंट दिया इस न्यूज़ के ऊपर, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझे तो पॉजिटिव लग रहा है, क्योंकि जो रतन इंडिया पावर की थ्री सब्सिडरीज कंपनीज थी वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लॉस में चल रही थी, जिसके चलते कंपनी ने अपने स्टेटमेंट में बताया कि वो कंपनी लॉस में चल रही थी और रतन इंडिया पावर काफ़ी ज़्यादा फोकस है कंपनी को इंप्रूवमेंट की तरफ बढ़ाने के लिए। इसके चलते वो कंपनी के जो कोर बिजनेस एक्टिविटीज़ और ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करी, जिसके चलते आने वाले समय में कंपनी की डिमांड बढ़ेगी और साथ ही आने वाले समय में जो उनके शेयर होल्डर्स है उनको भी आने वाले समय में एक अच्छा खासा बेनिफिट मिलते हुए नजर आने वाले। तो देखा है तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ हमें देखने को मिली, जिसके चलते आने आने वाले कुछ क्वार्टर्स में रतन इंडिया पावर का जो एक अच्छा खासा लॉस हमें देखने को मिल रहा है वो यहाँ पे थोड़ा काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव भी होते हुए नजर आने वाला है। और जैसे कि आपको रिसेंटली आप सभी लोगों को पता ही होगा, जेपी पावर ने अपने क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट अनाउंस किए, जहाँ पे कंपनी ने काफ़ी शानदार प्रॉफिट जनरेट करके शो किया और आने वाले दो तीन दिनों के अंदर हमें रतन इंडिया पावर के भी क्वार्टर फोर के रिजल्ट बहुत जल्द यहाँ पे अनाउंस होने वाले, तो हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं जो डिमांड बढ़ती हुई नजर आ रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। जहाँ पे आप अप्रैल मंथ की भी बात करें तो ये राइजेस ओवर 11 पीसी, और जैसे कि आपको मेरे पुराने वीडियोस में भी शेयर किया था, जो फरवरी में हमें 7 पीसी से राइज हुआ था और जो मार्च में हमें 8 पीसी से राइज हुआ था, लेकिन आप अप्रैल पे नजर डालते हो 11 पीसी, तो डिमांड तो पावर कंजप्शन की डे बाय डे काफ़ी तेज़ी से बढ़ती हुई नजर आ रही। तो हम ईजिली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में रतन इंडिया पावर में हमें डेफिनेटली एक अच्छे खासे टारगेट्स बहुत जल्द देखने को मिलते हुए नजर आने वाले। तो आज के लिए बस इतने। आज तो रतन इंडिया पावर में हमें काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिली, जिसके चलते स्टॉक में भी हमें एक अच्छा खासा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। जैसे रतन इंडिया पावर के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स अनाउंस हो गए, आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यू चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरे दिए गए वीडियो में अगर आपको कोई डाउट हो या आपको किसी और स्टॉक के बारे में जानना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.